हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, another day another vlog in my life. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। और आपको जैसा कि पता है कि बच्चों की विंटर जो हॉलीडेज़ हैं वो हो चुकी हैं स्टार्ट, और बच्चे घर पे हैं। और जब बच्चे घर पे होते हैं ना तो घर में कुछ ना कुछ हो रहा होता है, इसकी वजह से आपको बाहर जाना पड़ता है। डजेंट मैटर कि बाहर तूफान है, आइसी वेदर है या स्टॉर्मी वेदर है, डजेंट मैटर, कुछ भी हो आपको बाहर जाना है, आपको बच्चों के काम करने हैं। तो आज मैं और जिब्राइल भी बाहर गए थे किसी काम के सिलसिले में, कुछ चीज़ें लेनी थी, हम लोग बाहर गए। जल्दी से क्विक सी एक हमने शॉपिंग की है, तो मैंने कहा इससे पहले कि मैं सारी चीज़ें समेट दूँ आपको दिखा दूंगी कि मैं क्या लेके आई हूँ। इसके बाद ये सब दिखाने के बाद आपको लेके जाऊंगी। और एक हमारे पास एक न्यू स्टोर ओपन हुआ है, वो ओंटारियो में होता था, इधर नहीं होता था पहले। अभी उनकी उन लोगों ने यहाँ पे उनको ओपनिंग की है। बस एक नया स्टोर था, हम लोग गए देखने के लिए, क्योंकि जहाँ मैं जाती हूँ रियल कैनेडियन सुपर स्टोर पे, उसके बिल्कुल उनके बिल्कुल एक ही प्लाजा में उन लोगों ने वो स्टोर खोला है। तो मैंने कहा अगर आए हैं तो हम जाके देख भी लें कैसा है। फिलहाल तो अच्छा नहीं लगा, मुझे नहीं लगता कि मैं बहुत जल्दी वहाँ पे जाके कोई ग्रॉसरीज कर सकती हूँ, क्योंकि आपको जब पता नहीं ना होता कि कौन सी आइल में क्या चीज़ पड़ी है तो आप कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं। लेकिन हो सकता है स्लोली ग्रेजुअली मैं वहाँ पे जाना स्टार्ट करूँ तो मुझे वो अच्छा लगना शुरू हो जाए। तो इस क्लिप के बाद आपको लेके जाऊंगी और दिखाऊंगी जब हम लोग गए और हम लोगों ने वहाँ पे क्या देखा, स्टोर कैसा था और कैसा नहीं था। फिर अभी मुझे बाहर जाना है, थोड़े छोटे मोटे काम है, आपको लेके जाती हूँ, वो भी दिखाऊंगी। लेकिन उससे पहले आपको ये अपनी आज की शॉपिंग दिखाऊं जो मैं करके लाई हूँ, ताकि उसको फिर मैं समेट दूँ और उसके बाद अपने ब्लॉग को स्टार्ट करूँगी। तो चलें, चल के मैं आपको दिखाती हूँ पहले अपनी चीज़ें मैं क्या कुछ लेके आई हूँ, और उसके बाद मैं लेके जाऊँगी आपको अपने साथ बाहर। So let's go together. Start करते हैं क्या कुछ लेके आई हूँ। बच्चों के लिए चिप्स लेके आई थी, बाहर जाऊँ तो कुछ ना कुछ लेके आती हूँ। ये बच्चों के लिए हिकरी स्टिक्स हैं, साथ में मुझे कुछ ये फॉइल के बर्तन चाहिए थे क्योंकि घर में होने चाहिए, किसी को फूड भेजना हो। मेरे पास ऑलरेडी कुछ थे, मैंने पिछले दिनों यूज़ किए तो अब ख़त्म हो गए, तो मैंने कहा चलो एक दो पैक्स लेके आती हूँ। जिब्राइल को उसका टूथपेस्ट चाहिए था, मुझे नवीद के लिए लेनी थी जी आफ्टर शेव, आफ्टर शेव का लोशन लेना था। और ये बाम मिलती है यहाँ पे बहुत ईजीली, लेकिन आफ्टर शेव लोशन नहीं मिलता। तो लकीली आज मैं गई तो मुझे ये मिल गया, तो मैंने नवीद के लिए ये ले लिया था। आ, ये कुछ मैंने आपको दिखाती हूँ मैंने क्यों लिए, कुछ डेकोरेशन की चीज़ें हैं क्यों लिए मैं आपको दिखाती हूँ। बर्गर ब्रेड्स मुझे चाहिए थे वो लिए, सिंपल ब्रेड मुझे चाहिए थी मैंने वो ले ली। इधर अगर हम आते हैं तो मैंने ली है जी पास्ता सॉस, ये तीन के पैक था और ये मैं लेके आई हूँ क्योंकि आपको पता है मैं काफ़ी चीज़ें बनाती हूँ जिस पे पास्ता सॉस लगा के, चीज़ लगा के, कीमा अगर पड़ा है घर में, चिकन पड़ा है, जो पड़ा होता है वो लगा के बच्चों को दे देती हूँ। तो उसके लिए मुझे ज़रूरत थी, ये मैं लेके आई हूँ। ये मैं लेके आई हूँ जी फोर बॉक्सेस ऑफ ये फरेरो रोशे जो चॉकलेट है, और ये मैंने अपने बच्चों के लिए नहीं ली, ये मैंने ली है किसी को देने के लिए। और जो ये मैं लेके आई थी ना, ये वाली चीज़ें, ये इनके ऊपर मुझे लगानी है। मैं इनको रैप करूँगी, रैप करने के बाद उसके ऊपर वो लगाऊंगी। ये चॉकलेट्स के बॉक्सेस मुझे अपनी फ्रेंड्स, फ्रेंड्स तो नहीं आप कह सकते हैं, हम कुछ लोगों को जानते हैं जो लोग आ, ये हॉलीडे सीज़न है तो लोग एक दूसरे को चॉकलेट्स और गिफ्ट वगैरह देते हैं, तो मैंने कहा चलो मैं भी उनके लिए ले लेती हूँ। उनके लिए मैंने लिए हैं फोर बॉक्सेस, में भी मुझे एक दो बॉक्सेस और भी लेने पड़े हैं। तो ये बड़े वाले बॉक्सेस हैं, फुल साइज़ के हैं और ये बड़ी मज़े की होती है चॉकलेट, लेकिन मुझे लिंड ज़्यादा अच्छी लगती है तो घर में नॉर्मली आपको पता है मैं लिंड ही रखती हूँ। आ, उसके बाद मुझे मास्क चाहिए थे और ये हंड्रेड का पैक है और ये बड़ी अच्छी प्राइस पे मुझे मिला। ये वन हंड्रेड ब्लैक मास्क है और ये मुझे सिर्फ टेन डॉलर का मिला है। इतनी अच्छी प्राइस में मैंने तो उठा लिया, मैंने कहा जल्दी से ले लो। उसके बाद मैंने ली है ये puff pastry and that is it. ये सारी चीज़ें थी जो जल्दी जल्दी हम लोग गए और लेके आए। उसके अलावा मैं जिब्राइल के लिए कुछ लेके आई थी, मैं आपको उधर दिखाती हूँ वो क्या लेके आई है। एक सेकेंड मैं उसकी लाइट ऑन कर लूँ, इतना डार्क है जहाँ पे वो दोनों बहनें बैठी हैं और वो ओपन कर रही थी। मैं पहले लाइट ऑन कर दिखाऊँ ये बच्चियाँ क्या कर रही हैं। जिब्राइल की लेके आई है पुत्र?
Uh, it's this doll. It's like these.
आज जिब्राइल हमारे साथ ना गई है, वो थकी हुई है बेचारी। हाँ मैं कहा केड़ी ली है तू, तेरी केड़ी निकली है बिचों?
Uh, this one.
दिस वन? ओके जी ये निकली है। और ये बैबरस उसके लिए उसको कर रही है जी असम्बल। इतने छोटे छोटे पी, पीसेस होते हैं जिब्राइल पुत्र ने किस कितने रखे हैं तो पीसेस सारे गुम हो जाते हैं एल ओ एल डॉल्स दे। ओके चलो ठीक है। तो ये बैठी हैं जी, ये भी जिब्राइल मेरे साथ गई थी तो साथ जाए। वैसे ज़्यादा नॉर्मली ये बच्चे टॉयज़ के लिए पूछते नहीं हैं। एक्चुअली आपको याद होगा जिब्राइल को हमने बर्थडे पे कुछ गिफ्ट्स किए थे, उसमें से कुछ चीज़ें इसको चेंज करवानी थी, तो हम गए, इसने बोला मैंने चेंज करवानी है, तो ये एक चीज़ लेके आई है। अभी इसने दो तीन चीज़ें अमेज़ोन पे पसंद की हैं, वहाँ पे ये ऑर्डर करेगी और फिर इसकी चीज़ें आ जाएंगी। जिब्राइल एम आई राइट? तो बस यही था। आज जिब्राइल बेचारी ना उसकी अपनी फॉर्म में नहीं है। <laughs> उसकी ये लाइट क्यों इसके साथ आई है? शो मी, दिखाओ।
It change. It looks different when you shine it on it. It's a black light.
हाँ दैट्स नाइस। ओके वो दिखाओ, डॉल डॉल दिखाओ, ऐसे रखो। ओके ये है जी जिब्राइल की डॉल। जिब्राइल यही दिन चाहिए आई?
Uh, there's the other ones, but this is fine.
This is fine. चलो ठीक है, चलें जी ये था जिब्राइल का। सही लो बेटा मेरा पुत्र लो। चलें जी ये इधर चीज़ें आपने देख ली और ये देखें ग्रॉसरी की चीज़ें भी ये पड़ी हैं। अब इनको मैं समेटूंगी, फिर आपको लेके जाऊंगी बाहर, क्योंकि बाहर के भी थोड़े से काम है जो मुझे अभी करने हैं। अगर मैंने अभी नहीं किए फिर मुश्किल हो जाएगा। तो चलें मैं आपको लेके चलती हूँ बाहर और आपको स्टोर भी पहले दिखाती हूँ जिसमें मैं गई थी, और फिर वो दिखाती हूँ कि मैं करने क्या जा रही हूँ बाहर। तो चलें जनाब अभी हम लोग आ गए हैं उस स्टोर पे। ये है जी नया स्टोर जिसका नाम है जी फ्रेश को एंड लिखा भी है नाउ ओपन। ओंटारियो में ये स्टोर्स हुआ करते थे, लेकिन जब मैं इधर आई थी अल्बर्टा में तो यहाँ पे कोई ऐसा स्टोर इस नाम का नहीं था। लेकिन आ, फिर कुछ अर्सा पहले मुझे पता चला कि हमारे प्रोविंस में ये स्टोर की ओपनिंग होना स्टार्ट हो चुकी है, तो अभी फाइनली इवेंचुअली हमारे घर के पास भी स्टोर बन गया है। तो मैंने कहा चलें नया स्टोर है, जाती हूँ देखती हूँ। वैसे कोई काम नहीं था मुझे, ना मैंने कुछ लेना था ना कुछ, लेकिन फिर भी जिब्राइल को और मुझे शौक आया कि चलो जी नया स्टोर है जाके देखते हैं कैसा बना है।
तो ये था जी वो नया स्टोर और जैसे मैं एंटर हुई मुझे एकदम से वो याद आया क्योंकि जब हम ओंटारियो में होते थे तो इन लोगों ने उसका लेआउट वगैरह बिल्कुल वैसा ही बनाया है। छोटा स्टोर है, आप देख लें कि टिल भी इतने ज़्यादा नहीं है, बस तीन चार टिल हैं, थोड़े से सेल्फ़ के लिए हैं और that's it, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। आ, बहुत ज़्यादा वैरायटी भी नहीं थी, जिस तरह की चीज़ें आपको चाहिए होती हैं कुछ चीज़ें पड़ी थी, अगर पड़ी भी थी तो वो स्मॉल साइज़ में थी, बड़े पैक्स नहीं थे। बल्कि मैंने एक दो चीज़ों का इनसे पूछा तो उन्होंने बोला कि हमारे पास उनकी फैमिली पैक्स नहीं है, स्मॉल पैकिंग में वो चीज़ें हैं। तो इस तरीके से मुझे लगा कि ये स्टोर शायद अभी आ, क्योंकि नया खुला है, आहिस्ता आहिस्ता हो सकता है और चीज़ें लेके आएँ, आहिस्ता आहिस्ता हो सकते हैं ये लोग इसको और बढ़ा दें, लेकिन अभी तो मुझे बिल्कुल भी वैसा नहीं लगा कि जैसे एक होता है ना कि एक आपको फ़ील हो कि वो फीलिंग आए नहीं नहीं अब मैं यहीं से आके ग्रॉसरी करूँगी। लेकिन एक अच्छी चीज़ होती है जो नया स्टोर खुल कोई भी खुलता है तो अगर आपको एक चीज़ आपके पुराने स्टोर से नहीं मिलती तो अगर आपके पास सेकंड ऑप्शन होती है तो आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ से आपको हो सकता है वो चीज़ें मिल जाएँ जो दूसरे स्टोर में अवेलेबल नहीं हों। और लकीली ये स्टोर है भी वो सुपर स्टोर के बिल्कुल पास एक ही प्लाजा में है, तो अगर मैं कभी शॉपिंग करने आऊँगी और मुझे कुछ चीज़ सुपर स्टोर से नहीं मिलेगी तो फिर मैं इधर आ जाऊँगी। लास्ट टाइम जब मैं यहाँ पे गई थी ओंटारियो में तो मुझे याद था, था कि इनके पास देसी सामान बहुत ज़्यादा होता था, लाइक इंडियन पाकिस्तानी फ़ूड काफ़ी होता था। मैंने काफ़ी ढूंढने की कोशिश की, चीज़ें नज़र भी आई, लेकिन बिल्कुल जिस तरह ये भी मैं खड़ी हूँ ये सारा देसी सामान ही है, लेकिन इतना सामान तो आपको सुपर स्टोर में भी मिलता है। तो मुझे ऐसा नहीं लगा कि कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इन लोगों ने कोई वैरायटी रखी हुई है। लेकिन स्लोली ग्रेजुअली देखेंगे कि क्या इसको चेंज करते हैं क्या नहीं, क्योंकि इसमें से मैंने सुना है कि जो हम हम लोग रहते हैं नॉर्थ साइड पे, वो जो साउथ साइड पे एक स्टोर खुला है उनमें मैंने सुना है कि ये कह रहे थे कि वैरायटी है, सब्जियाँ, जिस तरह आपको अगर ग्रीन चना वगैरह चाहिए उस तरह की चीज़ें हमें सुपर स्टोर वगैरह से नहीं मिलती हैं, तो इन लोगों के पास वो चीज़ें होती हैं। तो देखेंगे आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को फिगर आउट करेंगे। हलाल सेक्शन भी इन लोगों ने बनाया हुआ है, अभी थोड़ा है, लेकिन इनके पास हलाल मैरिनेटेड जो होते हैं ना चिकन, बीफ, कबाब, इस तरह की चीज़ें भी होती हैं, लेकिन इस वक्त इनके पास नहीं पड़ी थी। मैंने किसी से पूछा तो उन्होंने बोला कि हमारे पास है, लेकिन अभी हम लोग उनको शेल्फ़ में नहीं ला रहे, इंशाअल्लाह ताला एक दो दिन में आप उसको यहाँ से आके देख सकते हैं। तो ये भी अच्छी ऑप्शन होती है कि हलाल चीज़ें आपको मिल जाएँ, थोड़ी प्राइस ही ज़्यादा होती हैं आम से, लेकिन फिर भी आ, ये कम बात है कि आपको अपने नेबरहुड के स्टोर में से आपको आराम से ईज़िली हलाल चीज़ें मिल जाएँ। ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग होती है ऐसी कंट्री में जिस कंट्री में गैर मुस्लिम ज़्यादा हो मुस्लिम कम हो, वहाँ पे आपको हलाल ईज़िली अवेलेबल हो, तो ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। तो ये था सारा का सारा स्टोर, जिस तरह मैंने कहा आज आपको एक उसको एक लुक दिख, दिख, दिखा देती हूँ। इंशाअल्लाह ताला फ्यूचर में कभी आऊँगी तो फिर हम लोग यहाँ से इकट्ठे ग्रॉसरी भी करेंगे, फिर मैं आपको बताऊँगी, क्योंकि इनका ये लोग बाहर लिख के रखा हुआ है इन्होंने कि इनके पास लोएस्ट प्राइसेस होती हैं। तो जब मैं प्राइसेस जब मैं यहाँ से ग्रॉसरी करूँगी तो मुझे पता चलेगा कि क्या वाकई बिल में कोई डिफरेंस आता है कि सेम प्राइसेस होती हैं। कुछ स्टोर्स जो हैं इस चीज़ का दावा तो करते हैं लेकिन वो इतने सस्ते होते नहीं हैं।
तो बस जनाब यहाँ से मैं आ गई थी घर, उस स्टोर के बाद घर में आई, मैंने आपको ग्रॉसरी दिखाई और अभी मैं फिर निकली हूँ, मैं निकली हूँ जी कार वॉश करवाने के लिए। और आपको मज़े की बात बताऊँ क्योंकि वॉइस ओवर तो मैं रात में कर रही थी, कार वॉश करवाना भी विंटर में एक अजाब हो गया था। लाइक मुझे लग रहा था कि कार वॉश कैसे करवाई जाए विंटर में। हमारे घर के इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा कार वॉशेज़ हैं, तो हम लोग आ गए थे जनाब शेल के एक कार वॉश पे, क्योंकि हम लोग नवीद की कोशिश होती है कि वीकली बेसिस पे एक दफ़ा हम कार को ज़रूर वॉश करवाते हैं। इनको होता है कि कार्स बहुत गंदी हो जाती हैं, यहाँ सड़कों पे जब वो सॉल्ट वगैरह डालते हैं या सैंड डालते हैं तो वो भी आपकी गाड़ी के साथ चिपकती रहती हैं, आपकी गाड़ी की बॉडी को ख़राब कर देती हैं। तो हमारी कोशिश होती है कि वंस अ वीक हम लोग कार को ज़रूर वॉश करवाएं, लेकिन विंटर में कार वॉश करवाना भी एक चैलेंज हो जाता है। और हमारे घर के पास जो है कुछ हैं ऐसे जो वॉशेज़ जो पुराने हैं, जिनकी मशीन पुरानी है, तो जब आप वॉश करवाते हैं तो गाड़ी इतनी साफ़ नहीं होती है। और कुछ हैं जो बहुत अच्छी वॉश करते हैं। तो जिधर अभी हम आए हैं ये वन ऑफ द वो वाली जगह है जो अच्छी कार को वॉश करते हैं। तो अभी हम आ चुके हैं और पता है क्योंकि विंटर में ये होता है कि हर जगह का एक अपना आ, वो कहते हैं ना कि एक अपना उन लोगों ने एक माइनस में रखा होता है टेम्परेचर के, जिसके बाद वो अपना कार वॉश बंद कर देते हैं। तो हम इधर आए, हमारे घर से तकरीबन पाँच छः किलोमीटर दूर था, हम पहुँचे हैं और हम लोग आए तो इन लोगों ने कोई साइन नहीं लगाया हुआ था कार वॉश का कि क्लोज्ड है, लेकिन यहाँ पे कोई लाइट ब्लिंक नहीं कर रही थी, तो इसका मतलब था कि कार वॉश क्लोज्ड है। हालांकि आज minus twenty minus twenty twenty one था, तो मुझे उम्मीद थी कि कार वॉश खुला होगा, लेकिन ये कार वॉश बंद था। अब इधर हम आए और यहाँ पे हम खड़े देखते रहे। पहले मैं नवीद को बोला उनको हेल्प के लिए कॉल कर लें, पूछ लें कि अगर ये बंद नहीं है तो आ, ये कोड क्यों नहीं मांग रहा, और अगर ये बंद है तो उन लोगों ने कोई साइन क्यों नहीं लगाया, क्योंकि जहाँ पे एंटर होते हैं वहाँ पे ये लोग अक्सर लगा देते हैं। हमने उनको पूछा तो उन लोगों ने बोला कि हमारा जी कार वॉश बंद है। तो अभी हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से, अब हम कहीं और जाएंगे क्योंकि कार तो वॉश करवानी है। अब नवीद को वो ये होता है कि नहीं आज करवानी है तो बस करवानी है। <laughs> तो हमने कहा चलो एक दो जगह हमारे घर के इर्द गिर्द जो हैं उनको हम ट्राई कर लेते हैं, अगर उनमें से कुछ खुला होगा तो करवा लेंगे, नहीं तो फिर घर वापस चले जाएंगे। तो आप देखें ज़रा, आपको देखने में नहीं लग रहा होगा इतनी सर्दी, क्योंकि देखने में नॉर्मल लग रहा है, स्नोफॉल भी नहीं हो रही, स्नो भी थोड़ी थोड़ी पड़ी है, लेकिन इतना वेदर है कि जब आप बाहर जाते हैं तो आपको लगता है कि अगर आप दो मिनट भी खड़े हो जाएंगे ना तो आप बिल्कुल फ्रीज़ हो जाएंगे। और एक्चुअल में ये इतना ठंडा है और रोड कंडीशन भी इतनी ख़राब है, मैं आपको बता नहीं सकती। कैमरा में आपको कभी भी वो चीज़ पता नहीं चल सकती जो आप एक्सपीरियंस करते हैं गाड़ी को ड्राइव करते हुए। जब मैं आज सुबह निकली थी, जब मैंने वो चीज़ें वगैरह ख़रीदनी थी, चॉकलेट्स वगैरह लेनी थी, तो मैं निकली तो मेरी गाड़ी इतनी मुश्किल से चल रही थी और मैंने नवीद को बोला, बहुत दफ़ा ऐसा हुआ मैंने गाड़ी को टर्न किया तो गाड़ी मुड़ी मुड़ती ही चली गई, लाइक आपके आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती हैं गाड़ियाँ और बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। लेकिन वही वाली बात कि जब आप उस जगह पे रह रहे होते हैं तो आप देखते हैं कि दुनिया के सारे काम चल रहे होते हैं। अगर आप मेरी लाइफ को देखते होंगे तो मे भी आप कहते होंगे कि यहाँ पे कितनी ठंड में गुल रहती है, कैसे गुजारा होता है। लेकिन आप यकीन करें कि जब तक आप उस जगह पे जाते नहीं हैं, उस प्रोसेस से गुज़रते नहीं हैं, आपको हर चीज़ मुश्किल लगती है। लेकिन जब आप वहाँ से गुज़र रहे होते हैं या आप उस जगह के अंदर होते हैं तो फिर आपको उस चीज़ की आदत हो जाती है।
तो जनाब अभी हम लोग आ चुके हैं जिस सेकंड वाले कार वॉश पे एंड लकीली ये वाला कार वॉश खुला था और ये सबसे गंदी वाली कार वॉश करता है, मैं आपको सच बताऊँ। ये ऑलवेज़ गाड़ी आगे से क्लीन करता है, उसकी बैक साइड कभी भी क्लीन नहीं करता, लेकिन वही वाली बात कि इसने मैंने इसके बाबा से बोला कि ये आधी गाड़ी साफ़ करेगा, आधी नहीं करेगा। लेकिन उन्होंने बोला कोई बात नहीं, लेके चलते हैं, खैर है, कोई नहीं, धो तो देगा, साफ़ तो हो जाएगी, चलो थोड़ी ज़्यादा साफ़ नहीं होती तो अलग बात है। क्योंकि आपको पता है समर में तो हम लोग घर में भी car wash वगैरह किया करते तो कितनी क्लीन हो जाया करती थी गाड़ियाँ, इतनी साफ़ सुथरी आप गाड़ी का इंटीरियर भी साफ़ कर देते थे और बाहर से भी वॉश हो जाती थी, लेकिन विंटर में होता है कि हम अंदर से कम साफ़ करते हैं। और गाड़ियाँ वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चे गंदी नहीं करते हैं, ज़्यादा मेस नहीं बनाते हैं, लेकिन जो आपके पैरों वाली जगह होती है, जो फुट मैट्स होते हैं, वो बहुत गंदे हो जाते हैं, क्योंकि जब आप स्नोई बूट्स अंदर लेके आते हैं, वो स्नो आती है, फिर वो मेल्ट होती है, वो फिर पानी बनता है तो काफ़ी ज़्यादा मेस हो जाता है। लेकिन वही वाली बात के टाइम वेदर की बात है, इंशाअल्लाह ताला जब ये वेदर चला जाएगा, समर आ जाएगा तो फिर से वही वाले साफ़ साफ़ वाली चीज़ें आ जाएंगी। तो अब हम लोग तो आदी हैं, लाइक जैसे भी अभी ये विंटर गुजर रहा है ना, तो हम यही सोचते हैं कि चलो आज का एक और दिन गुजर गया, एक और दिन गुजर गया, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला करेगा तो ये एक एक दिन करके दिन गुजर जाएंगे और उसके बाद फिर से वही अच्छा मौसम आ जाएगा। तो हमारी लाइफ बहुत इस वेदर के साथ ना एडजस्ट हो जाती है। हमें पता होता है कि हमने छः महीने सर्दी में गुजारने हैं, छः महीने गर्मी में गुजारने हैं, तो इसलिए हमारे लिए कोई ज़्यादा सरप्राइजेज़ नहीं होते इस वेदर में। लेकिन ये होता है कि कभी विंटर बहुत ज़्यादा सीवियर आ जाता है, बहुत सर्दी हो जाती है, और कभी बड़ा माइल्ड होता है। इस साल तो हमारे जो हम वेदर फोरकास्ट वगैरह देख रहे थे उसमें बता रहे थे कि हम लोग प्रेरीज़ में रहते तो कह रहे थे प्रेरीज़ का जो वेदर है वो बहुत ठंडा होगा, और बहुत कम ऐसा होता है कि ये इनकी लॉन्ग टर्म जो होती है प्रेडिक्शन, ये मोस्टली इनकी ठीक ही होती है। और बिल्कुल सही बात है कि जैसे ही ये विंटर इस दफ़ा स्टार्ट हुआ है तो स्टार्ट में ही बहुत ठंडा था। नॉर्मली ऐसा होता था कि कहीं दिसंबर के एंड में जाके इतनी सर्दी होती थी, और फिर ये होता था कि दो तीन दिन अच्छा डेज़ आ जाते थे जब वेदर अच्छा हो जाता था, फिर दो तीन दिन सख्त हो जाते थे। लेकिन इस दफ़ा तो कंटिन्यूस इतना सख्त वेदर चल रहा है ना, लेकिन बस क्या कर सकते हैं, ये तो अल्लाह ताला की मर्ज़ी है कि वेदर कैसा रखना है। और मैंने तो सुना है, अभी मेरी अम्मी से आई बात हो रही थी, मुझे बोल रही थी कि पाकिस्तान में भी बहुत ठंड है पंजाब में, और यहाँ पे तो ये होता है घर जो हैं वो फुली होते हैं जी, सेंट्रली हीटेड होते हैं, और घर के अंदर तो आपको पता भी नहीं चल रहा होता कि बाहर का क्या वेदर है। लेकिन पाकिस्तान में जो ये सबसे बड़ा मसला है ना कि घरों में भी बहुत ठंड होती है, आप लोगों के लिए हर वक्त वो हीटर्स ला के बैठते हैं कमरों में, तो फिर कहीं जाके अच्छा गुजारा होता है, वरना इधर आपको घर में तो फील ही नहीं होता। बेशक आप लॉन के कपड़े पहने, बेशक आप कॉटन के कपड़े पहने, या आप कुछ भी पहने, बल्कि बल, अगर आप कोई मोटी लेयर्स पहनते हैं तो आपको गर्मी लगना शुरू हो जाती है। तो वही वाली बात, बाहर निकलना है तो गाड़ियाँ भी आपकी हीटेड होती हैं, लेकिन वो इन बिटवीन जो आपको घर से गाड़ी तक बैठ के या गाड़ी से निकल के किसी जगह के अंदर तक जाने के लिए आपको वॉक करनी पड़ती है या ठंड बर्दाश्त करनी पड़ती है। यहाँ पे बच्चे थोड़े ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं बड़ों की निस्बत, क्योंकि उन्होंने स्कूल्स वगैरह जाना है बसेस वगैरह लेनी है, जो भी करना है उनको करना पड़ता है। हमारी स्ट्रगल कम है, बच्चों की स्ट्रगल ज़्यादा है, लेकिन बच्चों को सर्दी इतनी इफ़ेक्ट नहीं करती। मेरे बच्चे तो बिल्कुल भी इस चीज़ की इतनी कंप्लेंट नहीं करते कि अम्मा बहुत ठंड है। हाँ, जब ठंड होती है तो बोलते हैं अम्मा बहुत ठंड है, लेकिन ऐसा नहीं कहते हैं कि हमने बाहर नहीं निकलना या अम्मा हमसे स्कूल नहीं जाया जाता या इतनी सर्दी क्यों है, क्योंकि उनको पता है कि सर्दी होगी तो वो ज़्यादा कंप्लेंट नहीं करते हैं। तो बस जनाब चले जी, आपसे बातें भी कर ली, बातें शेयर भी कर ली, और रात का आपको मैंने ये जो चैलेंज दिखा दिया था कार वॉश का, ये भी आपने देख लिया। अभी मैं जाऊँगी घर तो व्लॉग को यहीं पे कर दूँगी एंड। उम्मीद करती हूँ कि मेरा आज का ये व्लॉग भी आपने इंजॉय किया होगा। अगर अच्छा लगा है तो कल दोबारा आइएगा और फिर हम मिलेंगे मेरे नए व्लॉग के साथ। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, मुझे रखिएगा आप अपनी दुआओं में याद। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।